आइडिया वीडियो, जमात एक से दो के बच्चों की वालदा के लिए। अस्सलामुअलैकुम। आज की मीटिंग में आप सबका खैर मकदम है। उम्मीद है आपको पिछले हफ़्ते का आइडिया वीडियो पसंद आया होगा। चलिए आज के काम की शुरुआत करते हैं। पिछले हफ़्ते की सरगर्मी, पहली जमात और दूसरी जमात की वर्कशीट और दस्त इस वीडियो के बारे में आपके तजुर्बात हमें ज़रूर बताएँ। अब साथ में लाई हुई वर्कशीट हाथ में पकड़कर फ़ोटो लेते हैं। तब तक हम ये वीडियो यहाँ रोक देते हैं। चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं, जिसका नाम है करके देखते हैं। तमाम वालदा ज़मीन पर बने दायरे के इर्द गिर्द खड़ी रहें। दायरे के अंदर कुछ पत्थर रखें। लीडर वालदा के एक, दो, तीन कहने पर तमाम वालदा को अपने पैर के अंगूठे से पत्थर उठाकर बाहर रखने हैं। सबसे ज़्यादा पत्थर जमा करने वाली वालदा फातेह होगी। तब तक हम ये वीडियो यहाँ रोक देते हैं। चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं, जिसका नाम है कुछ नया सीखते हैं। अगर आपका बच्चा हर दूसरे तीसरे दिन बाहर का फास्ट फ़ूड खाता है तो मुमकिन है कुछ अरसे बाद वो बीमारी का शिकार हो जाए। आइए इस वीडियो से मजीद मालूमात हासिल करें। बच्चों को बाहर के खाने की आदत होती है और जानते बूझते हम ही वो आदत डालते हैं। वालदैन को इस बात पर नज़र रखनी चाहिए कि उनका बच्चा क्या खा रहा है और उसे क्या नहीं खाना चाहिए। बच्चों को ज़्यादातर बीमारियाँ बाहर के खाने और गिजाइयत से भरपूर खुराक की कमी की वजह से होती हैं। बाहर का खाना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, क्योंकि खाना बनाते वक्त सफ़ाई का ख्याल नहीं रखा जाता है। ये भी मुमकिन है कि खाना ताज़ा ना हो। बाहर का खाना बहुत से मसाइल का सबब बन सकता है, जैसे दस्त या निज़ाम इन्हज़ाम में इन्फेक्शन, मोटापा, दिल की बीमारी, ज़ियाबितीस वगैरह। इसलिए बच्चों को बाकायदगी से ऐसी खुराक दी जाए जिसमें कैलोरीज, आयरन, कैल्शियम, विटामिन्स और मिनरल्स ज़्यादा हों। मिसाल के तौर पर कैलोरीज के लिए बच्चे को दूध देना चाहिए और अनाज की खुराक भी दी जानी चाहिए। दालें, फलियाँ, अखवा निकली हुई दालें, ब्रोकली और बंद गोभी आयरन के बेहतरीन जराए हैं। गोभी, ब्रोकली, हरी सब्ज़ियाँ, सोया वगैरह में भी कैल्शियम पाया जाता है और विटामिन्स और आयरन के लिए बच्चों को सब्ज पत्तों वाली सब्ज़ियाँ और ताज़ा फल ज़्यादा मिकदार में दिए जाएँ। इस वीडियो का फ़ायदा आपको कैसे हो सकता है, इसके बारे में तमाम वालदा बारी बारी ग्रुप में बताएँ।
चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं, जिसका नाम है घर जाकर बच्चों से करवाएँ। कुछ पुराने रंगीन कागज़ लें, बच्चों के साथ हाथों से कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े करें। एक कागज़ पर चार दायरे बनाएँ। बच्चों के साथ छोटे टुकड़ों को दायरे के अंदर चस्पा करें। इसके साथ ही दी गई वर्कशीट में पहली जमात और दूसरी जमात की सरगर्मियाँ बताई गई हैं। उन्हें समझें और बच्चों से करवाएँ। क्या बच्चे को इस सरगर्मी और वर्कशीट को करने में खुशी मिली? इस तजुर्बे को हमें ज़रूर बताएँ। एक कांच के गिलास में पानी लेकर उसमें थोड़ी हल्दी मिलाइए। पानी पीले रंग का हो जाएगा। अब इस पानी में डिटर्जेंट पाउडर मिलाइए। पीले रंग का पानी लाल हो जाएगा। अब हमें क्या करना है कि लाल पानी दोबारा पीला हो जाए। आज की सरगर्मियाँ यहाँ पर खत्म होती है। ऐसे ही नई मालूमात और सरगर्मियों के साथ अगले हफ़्ते फिर मिलते हैं। तब तक के लिए अपना और बच्चों का ख्याल रखें। शुक्रिया।